अस्सलामुलेकम नाजरीन ऐसे ड्रामे कम ही बनते हैं जिनको देखने वाला रो ही पड़े लेकिन आज हम ऐसे ही औरीजिनल अदाकारी पर मगनी ड्रामे लेकर आए हैं ये ड्रामे आपको इतना जज़बाती कर देंगे कि आपकी आँखों से बेखत्यार आंसू निकलाएंगे तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दर्खासत है कि हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताके हमारी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे नमबर टेन संगे माह ड्रामा सेरियल संगे माह का शुमार भी हम टीवी के जज़बाती ड्रामों में होता है ये ड्रामा दो खानदानों के बीच में तसादम की तस्वीर खेंचता है गुलिस्तान खान का खानदान एक रईस और एक इजददार खानदान है जबकि सैफर रह्मान को नाई और मोची के खानदान का समझा जाता है दोनों की दरम्यान जगड़ा हुआ है कि सैफर रह्मान ने गारत की वज़ज़ से गुलिस्तान खान के बेटे को कतल कर दिया है और अब सेफर हमान की भी वी गुलस्तान खान से माफी मांगना चाहती है कि वो उसके शोहर की जान बख्षते ड्रामे को बहुत अच्छा लिखा गया है और तमाम अदाकारों की कारकरदगी बहुत शांदार है साथ ही साथ इस ड्रामे में खवातीन के साथ होने वाली जियाहतियों को भी उजागर किया गया है ड्रामे में दिखाया गया है कि कैसे खवातीन को खमोशी और बेजबानी की जिंदग्यां गजारने पे मजबूर किया जाता है और यही उनका मुकदर बन जाता है नम्बर 9. उल्लू बरायफरोखत नहीं ड्रामा सीरियल उल्लू बरायफरोखत नहीं एक मनफरीत स्टोरी ड्रामा था. यही जाए है कि ड्रामे को बहुत ज़्यादा फैन फॉल्विंग मिली और सोचल मीडिया फेम भी. पाकिस्तानी ड्रामा इंड्रोस्ट्री में उल्लू वराए फरोख तहीं एक शाहकार है ये ड्रामा आमना मुफ्ती के अफसाने पर मुबनी है कहानी है पंजाब के दो जगेरदार भाई और उरुन की ऑलाद बड़े भाई का करदार अदाकार हबीब ने निभाया और चोटे भाई का करदार सहेल एमद ने याकुब मलकाना, हबीब जिसकी तीन बेटियां कनीस फात्मा, एर्सा गजल, नजीर फात्मा, आसिया, यमना जैदी और बेटा गुलाम फरीद, नमान इजाज और चोटे भाई इसाक मालकाना, सुहेल एमद की दो बेटे गुलाम रसूल, गुलाम मुहमद कामरान मुजाहिद और बेटी गुलेराना सबाकमर है दोनों भाईों की आपस पे दुश्मनी है वजा गुलाम फरीद ने अपने चचाजाजाद का कतल किया है, अपने अबा के कहने पे क्यूंकि गुलाम रसूल अपने ताया की बेटी कनी इस फात्मा से मुहबबत करता था चचा बेटी के कतल का बदला लेने के लिए अपने बाई की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाता है और अपने बच्चों की शादी वट्टे सटे पे कर देते हैं गुलाम फरीद की शादी गुलेराना से और गुलाम की शादी नजीर फात्मा से शादी के पहले दिन चचा बेटी जी यानी बहु को कतल करके अपने बड़े बेटे के कतल का बदला लेता है यहां से होती है असल कहानी शुरू मुहबत नफरत इंतकाम की कहानी की किस तरहां पसमादा इलाकों में औरतों का मर्दों की लड़ाई में भेड़ बक्रियों की तरहां इस्तमाल किया जाता है वट्टे सटे की शादी में एक फरीग की गलती से दूसरे की जिन्रगी कैसे जहन्नम बन जाती है नमान इजास को उनकी शांदार परफॉर्मेंस पे बेस्ट एक्टर फार नेगिटिव रोल के लिए एहम एवार्ट दिया गया अधूरी कहानी टीवी वन का ड्रामा था जो 2018 में नशर हुआ ड्रामा एक अलमे पर खुलता है और इसमें गहरा इस्टार है इस टामे में अधाकारा एकफ़त उमर, उमेर राना और एक नया चहरा दानिया अन्वर मरकजी करदार है अधूरी कहानी एक ऐसी खातून की कहानी है जिसने अपने वालिदेन की मौत के बाद अपनी चोटी बेहन को बड़ी तवज्ज़ और महबत के साथ पाला था एक हादसे के बाद वो कौमा में चली जाती है और इस तरहां वाकिया तेजी से रोनमा होते हैं उसे अब ना सिर्फ उलजन को दूर करना है बलकि हालात को कुबूल करने और कतल के मौमे को हल करने के लिए भी जदजहत करना है लेकिन वो किस पर भरोसा कर सकती है वो नहीं जानती ड्रामा सिर्ली रोग की स्टोरी आपको यकिनन खुझ से बांद लेगी जब ये ड्रामा दिखाया गया तो इसने बहुत से वीवर्स को सैड किया रोग ने बच्चों के इसमरदरी के हसास मसायल को जागर किया और इस्या हकीकत को दिखाया जिसे हम अपनी बेटियों और बेहनों से पुशीदार रखते हैं ड्रामे में मतासरा के खांदान की जदोजहत और मौशे में फिट होने के लिए होने वाली तबदिलियों को दिखाया गया था रोग एक ऐसा मौज़ था जिस पर कभी किसी ने बात नहीं की और बाबर जवेद ने बगएर किसी गहर जरूरी मसाले को शामल किये मौज़ के साथ मकमल इनसाफ किया फैसल कुरेशी आसिफ रजामीर और सुम्बल अकबाल समेथ देगर ने अपने मुदनाजा किरदारों के साथ जबर्दस अदाकारी की और ऐसा मसला जिन्दा कर दिया जिसकी हिम्मत पहले कभी नहीं हुई ड्रामा सीरियल शक एक ब्लॉग बस्टर ड्रामा साबित हुआ ड्रामा सीरियल शक 2013 का मश्चूर ड्रामा सीरियल था इसकी हिदायाद अदाकार प्रोड्यूसर यासर नवाज ने दी थी इस तामे में आईषयखाखाँआईअ अदिल हुसएं और सेनम साइबार किये ये सीरियल शक रर्राम और सानिया की जिन्दगी के गरत घूमता है जिसका खेहर तामा सीरिश झाणी अईशा काईषाखाँएख गरेलु खातून है जो अपने शोहर से प्यार करती है त्यार करती है जो कि काफी अजीब हो जाता है नमबर फाइव दिले मजबूर नो वीवर चॉइस के लिए ड्रामा सीरियल में दिले मजबूर भी शामल है इस ट्रामे की कहानी मौश्रे की अकासी करती है ड्रामा सीरियल दिले मजबूर की कहानी एक ऐसे शादी शिदा बसर कर रहे होते हैं लेकिन अपनी बेटी की खातिर वो दोनों एक साथ रहते हैं बिलाखर वो दिन भी आन पहुंचता है जब ये दोनों उलादगी का फैसला करते हैं और लड़की अपनी बेटी को लेकर अलग हो जाती है लड़की यानि इशल बड़ी होती है और वो रोहे हमाई और शरफ ईशल फयास शामिल है No.4 सीर्यल तनکीदी नजरों का सामना रहा इस सीर्यल में किंजा हाश्मी के साथ हमजाफर्दोस, अली इंसारी, सखीना खान, सीमी पाशा ने अदाकारी की सीर्यल एक इसाइ लड़की की कहानी है और इसको एक मुसल्मान लड़के से अचाना एक प्यार हो जाता है पर शादी के एक दिन पहले वो कतल हो जाता है उसको फिर उस लड़के की कजन से शादी करना पड़ती है जो पहले ही किसी और को चाता है ड्रामा देखकर आप पर दुखी कैफियत जरूर तारी हो जाएगी नमबर थ्री इंकार ड्रामा सीरिल इंकार एक रिकार्ड बेकिंग सीरिल है ड्रामे के कहानी ड्रामे के तीन मरकज जिकरदारों हाजर इल्यास, शायान मलेक और रहान चौदरी के गिर्ट ग्रूंती है ड्रामे के सारी खुबसूरती बाप और बेटी के मजबूत रिष्टे में मजजूत है बाप और बेटी के दर्मियान इतमाद यकिन अंदोस्ती और महबबत का एक ऐसा गहरा तालुक दिखाया गया है जो मिडर क्लास खराना में अमोमन नहीं पाया जाता ड्रामे की दूसरी खास बात यह है कि बागी सारे वालदायन के मनफी और मजबत करदार बहुत ऐसन तरीके से लिख और दिखाये गए है इस ट्रामे की तीसरी खास बात ये है कि इसमें मौश्रा हो, वालिदेन हो, ये खास तोर पर नाजवान सब के लिए बड़े और एहन सबक है ड्रामा सीरिल नेहर में सुबूर अली ने अन्मोल का रोल प्ले किया है ड्रामे का अगाज एक खांदान के साथ होता है जो अपनी बेटी तूबा की खो जाने का सोग मना रहा था जिसे उसके सुस्षाल वालों ने गतल कर दिया था जिसमें उसके शोहर मज़र, शफात अली उसकी सास इश्रत, मुनज़ा आरिफ और उसकी भावी शामिल है कानून, महविश, अनाया खान, मज़र और इसका खांदान जहेज के कारोबार का हिस्सा है इसलिए तूबा की मौत के बाद उन्हें कौम अलियन अरीबा हबीब मिल जाती है कौमल के खांदान में उसकी बेहन अनमौल सबूर अली एहम है मज़र और कौमल की शादी के बाद कबीर की बेहन जहरा, राबियन और इनकबीर से अनमौल को अपने बेटी अरसलान, उमर एक बाद से शादी करने के लिए कहती है अरसलान के ये मशवरा देने के बाद अनमौल से शादी करने से वो अमीर हो जाएंगे लेकिन ये फैसला अनमोल की जिन्दगी बरबात करने का सबब बनता है ड्रामा सीरेट सियानी जियो टीवी का ड्रामा है जो कि आपकी दिल को छूच जाएगा ड्रामे में दिखाया गया है कि किरन एक खुदगर्स और मगरूल लड़की है जो शॉर्टकट इक्तियार करके तर्जे जिन्दगी हासिल करने की खाहर शरकती है किरन की वालिदा नुस्रतारा अपनी बेटी की फिट्ट से वाकिफ है और उसे कुछ करने से नहीं रोकती है इसके बरक सरजाल आएक खुशिकलाक और खुबसूरत लड़की है जो किरन के खांदान की साथ आती है और खुदमक्तार बनने की कोशिश करती है जर्बाब एक खुबसूरत नوجवान है जिसका तालुक एक बास सरोर अमीर घराने से है किरन के साथ उसकी पहली मुलाकात जादोई साबित हुई क्यूंकि उसे पहली नजर में ही प्यार हो जाता है किरन जर्बाब के गिर्जूट और फरेव का जाल बनाती है दूसरी तर फुजाला मुहबत और उधूरे खाबों से महरूम जिदगी गुजारने पर मजबूर है तो ये था हमारा आज का काउंट आउन मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ अपना फीड़बेक देना बिलकुल मत भूलेगा अल्ला हाफिज